जय हिंद साथियों, सुप्रीम कोर्ट का एक नया फैसला आ चुका है। अब B Ed वालों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में मौका नहीं दिया जाएगा। अब सिर्फ btc वाले ही एलिजिबल रहेंगे प्राथमिक स्तर की वैकेंसियों पर। अब B Ed को पूरी तरीके से बाहर कर दिया गया है। इसी बारे में हम सारी डिटेल चर्चा करने वाले हैं। लेकिन साथियों, इससे जुड़ी हुई कुछ और भी प्रश्न चिन्ह खड़े होते हैं कि क्या जो पहले से B Ed वाले अभी प्राथमिक शिक्षक वैकेंसी हुई है, हर राज्य में, कई राज्य में प्राथमिक शिक्षक वैकेंसी हुई है, उसमें B Ed वालों को एलिजिबल करके उनकी वैकेंसी के तहत उनकी नियुक्ति हो चुकी है, तो क्या उनको बाहर कर दिया जाएगा? साथ ही साथ जो KVS वाला पेपर हो चुका है जिसमें B Ed वाले प्राथमिक स्तर पर परीक्षा दिए हुए थे, क्या अब उनका क्या होगा? साथ ही साथ जो बिहार शिक्षक भर्ती में यूपी से इतने लोग फॉर्म भरे थे, अलग अलग राज्यों से फॉर्म भरे थे, B Ed वाले भी फॉर्म भरे थे, तो उनका क्या होने वाला है? सारी बातों का डिस्कशन हम लोग आज इस सेशन में करने वाले हैं, तो अंत तक बने रहिएगा और अपना सपोर्ट बनाए रखिए। यदि आप B Ed वाले हैं तो आप लोगों को निराश होने की जरूरत नहीं है। भगवान जो भी करता है अच्छे के लिए करता है। अगर ये रास्ता हमारे लिए बंद हो रहा है तो कहीं ना कहीं अलग रास्ता एक खुलने वाला है। यदि हमारे लिए प्राथमिक शिक्षक वैकेंसी में मौका नहीं मिलेगा तो हम भी, मतलब B Ed वाले भी, अब जो बात चल रही थी कि btc वालों को मौका दिया जाए 6 से 8 में और 9 से 12 में, उनको अब हम लोग नहीं जाने दिया जाएगा। अभी मेरे एक साथी हैं, बहुत करीबी साथी हैं, btc वाले हैं, तो वो अपने घर पे पटाखे जला रहे हैं इस खुशी में कि B Ed बाहर हो चुका है। तो ये काफी निंदनीय बात है कि आप हमारे ही साथी, मतलब ये हमारी ही बात नहीं है, आपके भी साथ ऐसा हो सकता है कि आपके भी मित्र हो, आप B Ed वाले हों, आपके मित्र btc वाले हों, वो खुशियां मना रहे हैं। किसी के घर पे इसी न्यूज को लेकर के मातम छाया हुआ है तो किसी के घर पे इसी न्यूज को लेकर के खुशियां मनाई जा रही हैं। जैसा मैंने कि अभी आप लोगों से बताया है कि मेरे मित्र हैं, वो पटाखे जला करके इस न्यूज का इजहार कर रहे हैं, पूरे सोशल मीडिया पर आकर के लाइव आकर के अपनी खुशी जाहिर कर रहे हैं स्टेटस के माध्यम से और तरीके से, ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, इंस्टा ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, अलग अलग ग्रुपों में अपनी खुशी, इतनी ज्यादा उनको खुशी हो गई है कि वो जाहिर करते करते कई बार उन खुशी के मारे उनके आंसू निकल जा रहे हैं, इतने ज्यादा वो खुश हैं। और ये सिर्फ मेरे ही दोस्त की बात नहीं है, ये आप लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है कि आपके भी दोस्त, मित्र, हित, नात, रिश्तेदार कहीं खुशियां मना रहे होंगे तो कहीं आपके दोस्त, मित्र, नात, हित, रिश्तेदार दुखी हुए होंगे।
जाहिर सी बात है, सबके घरों में ऐसा हुआ होगा कि कोई परिवार आज खुश हुआ है तो कोई परिवार आज निराश हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने बेहद ही लोगों को निराश किया है, जो 4 वर्षों से लगातार इस उम्मीद में लगा हुआ था कि हमको कहीं ना कहीं प्राइमरी के लिए वैकेंसी में मौका मिलेगा और हम एग्जाम देंगे, पास करेंगे, तैयारी में लगे हुए थे। तमाम B Ed वाले, तमाम कोचिंग सेंटर वाले इसी को लेकर के कितने पैसे छाप चुके थे। जब से एक वैकेंसी यूपी में हुई, B Ed वालों को अंदर करके उनका सिलेक्शन करा दिया गया, तब से कितने कोचिंग वाले पैसा छाप रहे थे। आप लोगों को ये न्यूज मालूम होगा 2018 का जब ये न्यूज आया था कि अब B Ed वाले भी प्राइमरी शिक्षक वैकेंसी में एलिजिबल होंगे, लेकिन उनको 6 माह का एक कोर्स करना पड़ेगा। तब लोग btc करना कम कर दिए और B Ed पे ज्यादा फोकस करने लगे। हालांकि उनके सामने B Ed करने के लिए मतलब कि क्यों ये B Ed की तरफ झुके, क्योंकि वो ये कहीं ना कहीं निश्चित हो गया कि अब हम प्राइमरी के लिए भी एलिजिबल हैं, 6 से 8 तक भी हैं और 9 से 12 तक हम टीजीटी पीजीटी भी दे सकते हैं, तो हम क्यों btc करके सिर्फ अपना रास्ता सीमित करें प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए, हम B Ed करेंगे और इसके तहत 1 से लेकर के 12 तक के शिक्षक वैकेंसियों को हम देख सकेंगे। इसीलिए आप देख रहे होंगे btc का स्तर 2018 के बाद धीरे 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 डाउन होता चला गया और पिछले साल भी देखा होगा आप लोगों ने btc में सीट तक का एडमिशन नहीं हुआ। इस बार तो ऐसा हाल चला गया है कि अभी तक एडमिशन होने के बाद भी अब फिर से फॉर्म ला दिया गया है कि जो भी लोग अब इच्छुक हैं वो btc कर सकते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद अब B Ed वाले जो B Ed कर भी चुके हैं वो लोग भी अब btc की तरफ अब अपना झुकाव तय करेंगे। अब निश्चित ही वो भी अब कहीं ना कहीं btc जरूर करेंगे, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला इतने विद्यार्थियों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है कि मैं आप लोगों के सामने वो आंकड़ा नहीं बता सकता हूं कि वो आंकड़ा कितना है। जो विद्यार्थी 4 साल से लगातार मेहनत कर रहा था कि प्राइमरी शिक्षक वैकेंसी आएगी और हम उसमें हो जाएंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला जो B Ed और btc विवाद चल रहा था बहुत दिनों से, हालांकि यह विवाद चल रहा था कि इनको बाहर किया जाए कि अंदर किया जाए, बाहर किया जाए कि अंदर किया जाए, तो सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान हाई कोर्ट का हवाला देते हुए ये कहा है कि जो राजस्थान हाई कोर्ट ने कहा कि हमारे वहां प्राइमरी शिक्षक वैकेंसी में B Ed वाले मान्य नहीं है, सिर्फ btc डीएलएड वाले मान्य हैं, वही हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि मैं उनके फैसले का सम्मान करता हूं और B Ed वाले अब प्राथमिक शिक्षक वैकेंसी की परीक्षाएं नहीं दे पाएंगे और वो नहीं बैठ पाएंगे, सिर्फ btc डीएलएड वाले ही कर पाएंगे। तो ये थी बातें, लेकिन फिर भी मैं उन लोगों से एक गुजारिश करना चाहूंगा जो btc वाले हैं और B Ed वालों का मजाक उड़ा रहे हैं, उनसे मैं ये कहना चाहूंगा कि वो भी साथी, वो भी परिवार आप लोगों की तरह था जो कि एक उम्मीद लगाए हुए था कि वैकेंसी आएगी, हम भी उसमें तैयारी करेंगे, हम भी उसमें हो जाएंगे। उसमें लगातार बच्चा लाइब्रेरी ज्वाइन किए हुए था, कोर्स ऑनलाइन खरीदे हुए था, ऑफलाइन कोचिंग किए हुए था, तमाम किताबें, प्राइवेट B Ed करके लोग एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपया खर्चा करके लोग अपना डिग्री हासिल किए थे कि जब भी वैकेंसी आएगी मैं उसमें एलिजिबल हो जाऊंगा। तो उनको निराश होने की जरूरत नहीं है। शायद ये अभी फैसला जो अभी आप लोगों के सामने आया है ये सिंगल बेंच का फैसला है, शायद उम्मीद ऐसा हो रहा है, कुछ लोग हालांकि कह रहे हैं कि ये सिंगल बेंच का फैसला है, अभी डबल बेंच का फैसला आने वाला है। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, समवर्ती सूची के तहत जो शिक्षा का अधिकार है राज्य और केंद्र सरकार का, तो कहीं ना कहीं राज्य के ऊपर छोड़ दिया जाएगा कि अब आप अपनी जो भी करना चाहें कर सकते हैं। अगर आप B Ed वालों को करना चाहते हैं शामिल तो आप कर सकते हैं, ऐसा कुछ लोग का मानना है कि हो सकता है, लेकिन 90% ये तय हो चुका है कि B Ed वाले अब प्राथमिक शिक्षक वैकेंसी से बाहर हो चुके हैं। लेकिन अब प्रश्न ये खड़ा होता है कि जो पुरानी वैकेंसियां हो चुकी हैं या फिर जिनका एग्जाम हो चुका है, क्या अब वो एलिजिबल रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे। साथियों, जो KVS का पेपर हुआ था उसमें जो B Ed वाले बैठे हुए थे प्राइमरी शिक्षक वैकेंसी में, तो अब B Ed वालों को निकाल करके अब सिर्फ डीएलएड वालों, btc वालों पर ही वो कट ऑफ बनाया जाएगा, इसीलिए उसका रिजल्ट भी रोक करके रखा गया था। जो पंजाब में शिक्षक भर्ती हुई थी, एग्जाम हो गया था, B Ed वाले भी प्राइमरी शिक्षक में भाग लिए थे, अब उनको भी निकाल करके सिर्फ btc डीएलएड वालों को शामिल करके ही कट ऑफ निर्धारित किए जाएंगे। अब बात करते हैं बिहार शिक्षक वैकेंसी की, जो कि अब एग्जाम डेट भी आ चुका था 24 अगस्त और 25 अगस्त को। 24 अगस्त को फर्स्ट पेपर और 25 अगस्त को सेकंड पेपर, जो कि भाषा का पेपर था। अब बात करते हैं बिहार शिक्षक वैकेंसी की, जिसमें प्राइमरी में B Ed वाले भी लगभग 8 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था, निश्चित ही B Ed वाले भी उसमें शामिल थे, तो अब उनको ये मौका नहीं मिला था। जो भी अपना टिकट करा चुके थे, कल ही उसका एग्जाम सेंटर आया है। जो भी लोग अपना टिकट करा चुके थे, जो भी लोग जाने की तैयारी कर चुके थे B Ed वाले, अब उनके लिए कोई मतलब नहीं है, वो वहां पे जाएं एग्जाम दें, अब कोई मतलब नहीं है, उनका अब निरस्त कर दिया गया है। अब सिर्फ वहां पे बिहार में भी btc वाले, डीएलएड वाले ही शामिल हो पाएंगे। बात करते हैं अब टेट और सी टेट की। तो अब सी टेट आप लोगों के सामने एकदम से निरर्थक हो गया है। सी टेट जो B Ed वाले हैं और जो प्राइमरी के लिए सी टेट भरे हुए हैं, वो चाह रहे थे कि पास हो जाए, पास हो जाए। जो नहीं पास हैं वो तो अच्छी बात है, जो चाह रहे थे कि पास हो जाएं, तो अब कोई काम का नहीं है, क्योंकि अब जो सी टेट के तहत आप B Ed वाले प्राइमरी के लिए एलिजिबल हो रहे थे, सुप्रीम कोर्ट ने उसको मना कर दिया है। अब टेट वालों का क्या होगा? अब सिर्फ वही लोग अब देंगे एग्जाम जो btc किए हुए हैं, डीएलएड किए हुए हैं। B Ed वालों को अब अगला फॉर्म जो भी नया आएगा भरने का मौका नहीं दिया जाएगा। और जो अभी भरा गया है सी टेट, उसमें कोई मतलब भी नहीं है कि आप उसमें एग्जाम दें और उसमें क्वालिफाई करें, उसका अब कोई मतलब नहीं रह गया है। जो लोग पास करके बैठे हैं उनके लिए भी कोई मतलब अब नहीं रह गया है। तो ये थी वो न्यूज जिसने कई परिवारों का सपना तोड़ दिया है। कुछ लोगों के घरों में खुशियां मनाई जा रही हैं तो कुछ लोगों के घरों में मातम छाया हुआ है इस मात्र एक फैसले से। आप अपना मत इस कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि आप इस फैसले से कहां तक खुश हैं और क्या करना चाहिए। B Ed वाले क्या सच में इसी के लायक थे? आप अपना मत इस कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप अपना मत जरूर देंगे। मिलते हैं नए वीडियो में नए सेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।